नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तेईस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में इनका व्यापार है, पिताजी के व्यापार में अपने संलिप्तता को दिखा रहे हैं, आगे के जीवन के बारे में जानना है और ये जानना चाहते हैं कि आगे का जीवन कैसा रहेगा और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है। अपने विदेशी धरती से धन लाभ के विषय में भी जानना है, विदेशी धरती में इनको सेटल्ड होना है, विदेश में सेटल्ड होना है, तो उस विषय पर भी जानना है कि क्या कुछ योग बन रहे हैं और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, शादी के बाद का जीवन कैसा रहेगा, इन सारे महत्वपूर्ण विषयों पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को मैंने गहराई पूर्वक सुन लिया, बताने का कोशिश करूंगा। जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, हर विषय पर बारीकी पूर्वक अध्ययन करके आपको बताएंगे। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूँ तो पॉजिटिविटी अच्छी है, दो दो भाग्य रेखा हाथ पर है और अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर दो दो भाग्य रेखा रहती है तो ऐसे व्यक्ति का जीवन भी बड़ा अच्छा बीतता है। हाँ, उसके बाद जो इनके प्रश्न थे मूल रूप से वैवाहिक जीवन को लेकर, शादी को लेकर, उस विषय पर भी हम आएंगे, जरूर आएंगे। तो आइए भाग्य रेखा की स्थिति को हम देखते हैं। तो ये एक पहली चमत्कारी भाग्य रेखा दिखी, बहुत बढ़िया, आगे भी भाग्य रेखा चल रही है। और ये वाली एक और भाग्य रेखा, मतलब दो दो, दो दो शानदार रूप से दिखने वाली भाग्य रेखा, क्या बात है। आगे भी भाग्य रेखा बहुत जबरदस्त होकर चल रही है, तो भाग्य रेखा में कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, भाग्य रेखा में कोई समस्याएं नहीं है। इस प्रकार की भाग्य रेखा हो तो जातक का जीवन ऐसे कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है, ऐसे बहुत कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है। इसके बाद देखा जाए तो एक जबरदस्त दिख रही है सूर्य रेखा, बहुत चमत्कारी। यहाँ पर भी कुछ पूरे पुण्य रेखा है, क्या बात है। और ये एक और सूर्य रेखा है, यहाँ पर से भी एक त्रिभुज साइन है, मतलब बहुत टैलेंटेड भी है आप। अगर सूर्य रेखा किसी व्यक्ति के हाथ पर हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत गुणी भी होते हैं, गुण को लेके भी कोई विशेष समस्याएं नहीं है, गुण को लेके भी कोई दिक्कतें नहीं है। जीवन रेखा पर निरंतर प्रगति की रेखा, लाइफ में तरक्की और प्रगति को बताती है। इस केस में जीवन में प्रगति और तरक्की होती ही है, तो जीवन रेखा पर प्रोग्रेस साइन एक बहुत महत्वपूर्ण इंडिकेशन होता है। अगर मैं और पॉजिटिव चीज की बात कर लूं तो एक जबरदस्त दिख रही है मंगल रेखा, ये मंगल रेखा भी बहुत शानदार, दोनों मंगल रेखा चमत्कारी है। अगर मैं आगे देखूं तो एक बढ़िया दिख रहा है आपका स्क्वायर साइन, क्या बात है। बृहस्पति पर स्क्वायर है तो जीवन ऐसे बढ़िया रहता है। और अगर मैं पॉजिटिविटी देखूं तो बुध पे खड़ी रेखा है और इनके प्लैनेट्स जो है ना, ये शुक्र बहुत जबरदस्त है। ये तो श्योर है शादी के बाद भाग्योदय होनी है आपकी, एकदम श्योर है, जबरदस्त शुक्र है। लेकिन ये ये कंसेप्ट लोग समझ नहीं पाते। मैं कहता हूँ शादी के बाद भाग्योदय होनी है, लेकिन अगर और प्लैनेट्स की वजह से और स्थिति की वजह से शादी की लाइफ ही दिक्कत में रहेगी तो आपको उसके लिए बेहद जरूरी उपाय करना, वो मैं आगे समझाता हूँ। और शुक्र प्रबल है, ऐसे भी ऐसे व्यक्ति अगर कपड़ों वपड़ों का काम करे, ऐसे इनका काम बेसिक काम कपड़ों का ही है, तो अगर ऐसे व्यक्ति कपड़ों का कार्य करे तो ज़्यादा सफलता को प्राप्त करते हैं, ज़्यादा प्रगति को प्राप्त करते हैं। तो कपड़ों के काम में भी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट मुझे दिख रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा चीज़ मुझे दिख रहा है। तो शुक्र आपका बहुत ज़बरदस्त स्थिति में है। तो ये हो गई पहली बात। मतलब पॉजिटिविटी और दिखाऊं तो प्लैनेट्स बहुत गद्देदार है। अगर किसी के ग्रह गद्देदार स्थिति में हो तो ये इंडिकेट करते हैं कि जातक का जीवन ऐसे कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है, जातक के जीवन में ऐसे कोई समस्याएं नहीं आती हैं। शुक्र प्रबल है, शादी के बाद की भाग्योदय, इस बात में कोई डाउट नहीं, और जीवन यापन भी बहुत अच्छे तरीके से होता है, जीवन में भी कोई खास समस्याएं नहीं आती हैं। चलिए जी, ये तो हो गई बात। अब गुलाबी भी है, धन को अट्रैक्ट भी करती है, पैसे की जब भी आवश्यकता हो आ जाएगी। तो ये तो थी पॉजिटिव बात। अब हम बात करते हैं नेगेटिव चीज़ की तरफ, क्योंकि महज तेईस वर्ष की आयु है, नेगेटिव चीज़ को देखना और जानना बहुत जरूरी है। पहली नेगेटिविटी इनकी ये है कि इनकी मस्तिष्क रेखा पर यव है, और ये थोड़े डिस्ट्रैक्शंस के योग इनके मस्तिष्क रेखा पर लगभग तीस वर्ष की आयु तक बने हैं, और अभी इनकी वैवाहिक जीवन शुरू हुई नहीं है, होने वाली है। तो यवा आकृति थोड़ी प्रॉब्लम्स को बताता है, मानसिक तनाव को बताता है, मानसिक प्रताड़ना को बताता है, मेंटल इलनेस को बताता है। जातक का दिमाग भटकते रहता है, लाइफ में हर चीज़ रहता है, फिर भी इनका माइंड बहुत भटकता है। तो इसके लिए उपाय करना बहुत जरूरी है, नहीं तो वैवाहिक जीवन पर इसका दुष्परिणाम पड़ सकता है, पहला। दूसरा, बहुत ज़्यादा भावुकता और बहुत कंफ्यूजन्स की वजह से जातक का बनेगा नहीं किसी से, जातक का अपने परिवार में भरोसे नहीं बनता, ये बड़ी समस्या होती है। बहुत ज़्यादा भावुक हैं, अपने आप को सही समझने की जो स्थिति है ये आपको कहीं ना कहीं तकलीफ देगी, क्योंकि आप एक तनाव में हैं, दूसरा भावुक भी बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे व्यक्ति को लगता है ये जो कार्य कर रहे हैं ये ठीक है, तो ऐसा कभी सही नहीं होता। इसके लिए आपको ज़रूर अपने ऊपर नियंत्रण करना चाहिए। दो विवाह रेखा मुझे दिख रही है, तो वैवाहिक जीवन में थोड़ी बहुत अड़चने आ सकती हैं, तो शादी से पहले कुंडली मिलान करके शादी करें, ऑथेंटिक वे में कुंडली मिला के शादी करें। एक होता है जनरल कुंडली मिलाना, एक होता है इससे ज्योतिषाचार्य से मिलाना, तो वो वाला आप कार्य जरूर कर लो। ये मैं हिदायत आपको दे रहा हूँ, अगर इस बात को आपने लाइटली लिया तो फिर आप समझो, लाइटली नहीं लिया तो जीवन आपका आसान रहेगा, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स मुझे दिख रहे हैं मानसिक तनाव को लेके। विवाह रेखा दो है, उसके बाद थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शंस और इमोशनल जातक को थोड़ा परेशान और तनाव जरूर देता है। चलिए जी, ये तो हो गई पॉजिटिव और नेगेटिव बात। और रही बात व्यापार शुरू करने की, तो व्यापारिक रेखा हाथ पर है नहीं, हल्की हल्की सी बन रही है, और वैसे भी अट्ठाईस साल तक व्यापार आपको खुद का शुरू नहीं करना चाहिए। पिता के व्यापार में ही संलिप्तता को दिखाना चाहिए, उनका चला हुआ व्यापार उसको और चलाओ, कपड़ों से आपको धन लाभ है ही, और आपका शुक्र बहुत ज़बरदस्त है, वैसे भी आपका कपड़ों का ही कार्य है, तो आप इसमें अपनी संलिप्तता को दिखाइए, अपने इन्वॉल्वमेंट को दिखाइए, आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगर खुद से कुछ करने का कोशिश करोगे तो नुकसान होगा, इस बात को ध्यान रखना आप।
चलिए जी, अभी आपके जीवन रेखा से आगे के लाइफ को हम क्लियर कर देते हैं। तो मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा काफ़ी इंडिपेंडेंट सोच इंडिकेट करती है, थोड़ा यहाँ पर यवा आकृति इंडिकेट करता है मानसिक तनाव। यवा आकृति जातक को मानसिक तनाव ज़रूर देता है, वो उस पर नियंत्रण करो, बाकी मैं रेमेडी दूँगा। कुछ प्रोग्रेस लाइन थी तो बचपन देखो पैसे की दिक्कत तो होगी नहीं कभी आपको, ये श्योर है। एक राहु रेखा लगभग बीस एक साल के आसपास थी, तेईस में तरक्की थी, फिर एक चौबीस में थी, पच्चीस में एक दिक्कत, छब्बीस में तरक्की, सत्ताईस में दिक्कत, तीस में तरक्की, ये सब दिक्कत जो है ना, इकतीस में दिक्कत, तैंतीस में दिक्कत, ये मानसिक तनाव वाली दिक्कत है। फिर एक लगभग हल्की दिक्कत सैंतीस में, जीवन रेखा चालीस में बहुत तरक्की में है, तो हल्का हल्का डिस्ट्रैक्शंस, कन्फ्यूजन्स और तनाव ही देगा, इसके उपरांत कुछ नहीं। चालीस के बाद एक लगभग छियालीस में तरक्की, फिर लगभग आपकी पचास में, पचास के बाद एक पचपन में है, फिर लगभग साठ में ये कुछ यात्रा के योग बने हैं, पैंसठ तक आगे भी जीवन रेखा बेहतर है। तो यात्राएँ होंगी पैंसठ के, पैंसठ के बाद भी जीवन पे यात्राओं के योग बने हैं, और विदेशी यात्राएँ अगर चंद्र से भाग्य रेखा जाए तो वो दर्शा ही देती है। सेटलमेंट नई यात्राएँ जरूर होंगी और जीवन रेखा अच्छा है, पतला है, जातक का जीवन ऐसे कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है। अब आयु को लेकर विशेष टिप्पणी करना अनुचित है, वो तो मैं करता भी नहीं हूँ, लेकिन अच्छी लाइफ लाइन है। लग्जूरियस लाइफ के पूरे योग है वो तो रहेगा। मनी मैनेजमेंट प्रबल है, जीवन पर पैसे आते ही हैं। हाँ, थोड़ा स्ट्रेस का योग जरूर था, जातक थोड़ा पारिवारिक और हल्का फुल्का वैवाहिक जीवन में स्ट्रेस होता है, लेकिन शुक्र प्रबल है, जिंदगी कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतती है। मंगल रेखा शानदार है, तो इस प्रकार की मंगल रेखा बचाव की रेखा होती है। थोड़े स्ट्रेस के लाइन जरूर हाथ पर बने थे, हल्के फुल्के स्ट्रेस को बताते हैं। बाद बाकी कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है नो डाउट, और प्रॉपर्टी के योग को बढ़ा रहा है, तो वो तो आपको सुख मिलेगा। शुक्र और मंगल प्रबल है तो लाइफ ऐसे ही कंफर्टेबल रहती है। तो यहाँ पर ये इनकी पॉजिटिव नेगेटिव इनके क्वेश्चंस थे, बाकी अभी इनके हथेली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। तो यहाँ पर से आ गया स्क्वायर स्पाम, प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में, स्थितियाँ बड़ी अच्छी हैं, कंफर्टेबल लाइफ, थंब अच्छा है, हाँ, थोड़ी सी घबराहट की समस्या जरूर है, बाकी यवा आकृति सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। ये तो महत्वाकांक्षी है, बहुत महत्वाकांक्षी है, बहुत कुछ करने की इच्छा और तमन्ना और करते भी है। थंब अच्छा है तो व्यक्तित्व भी शानदार होता है, समझदार काफ़ी है, हाँ थोड़े इंट्रोवर्ट हैं, थोड़े गुस्सैल भी हो जाया करते हैं ऐसे व्यक्ति, तो गुस्से पर नियंत्रण रखना है। बाद बाकी अटेंड कर अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी मेहनती है, सूर्य फिंगर हिम्मत, बुध फिंगर थोड़ा छोटा है। अट्ठाईस वर्ष तक निर्णय लेने में परेशानी, निर्णय सोच समझ के लेना है। बृहस्पति ठीक है, वैल्यू मान सम्मान मिलता है, थोड़े बहुत धोखे के योग थे, सामान्य है, हर किसी पर भरोसा नहीं करना है आपको। स्क्वायर साइन मौजूद है तो ये इंडिकेट कर रहा है कि छत्तीस के बाद भाग्योदय तय है, छत्तीस तक में आपकी ज़िंदगी सेटल्ड हो जाएगी। बृहस्पति बढ़िया है, वैल्यू मान सम्मान मिलेगा, थोड़े तनाव के योग तीस तक थे, उसके बाद कुछ ट्रायंगल्स थे जो नेगेटिविटी दूर कर रही है। बाकी माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है, हृदय रेखा पर भावुकता वाली रेखा, भावुक तो है आप। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले, बैलेंस काफ़ी अच्छा दिल दिमाग के, बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। भाग्य रेखा जीवन के लास्ट तक है। सरकारी क्षेत्र से धन लाभ कोई बता रही है, ये भी भाग्य रेखा बहुत जबरदस्त है, तो भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं है। ये विदेशी धरती से धन लाभ के योग्य यात्राएँ रहेंगी। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है। सूर्य रेखा बढ़िया है, कुछ ट्रायंगल्स के साथ है, पूरे पुण्य रेखा है, तो जातक डेफिनेट रूप से समझ जाओ कि प्रॉपर्टी बनाते हैं, चालीस के बाद भी बनने के योग बने हैं और कुछ भाग्य रेखा छत्तीस के बाद भी सक्रिय ही मानी जाएगी। दो दो भाग्य रेखा है, भाग्य रेखा को लेकर प्रॉब्लम्स कहाँ थी? भाग्य रेखा बहुत बढ़िया है कि कुछ यात्रा के योग है, जीवन पर यात्राएं रहती है, चंद्रमा प्रबल है, पर्सनैलिटी अच्छी होती है, पैसे आते हैं। सूर्य बुध पर खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, पैसा कमाने आता है, पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ मिलेगा और ये भी सूर्य रेखा के ब्रांचेस है तो प्रॉपर्टी का सुख भी मिलेगा। सूर्य बुध अच्छा है तो अच्छे परिवार से हैं, दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जेटिक है, चंद्रमा प्रबल है तो पैसे की फ्लो बनी रहेगी, तो लाइफ में दिक्कतें नहीं आएंगी। ये सब भी कुछ ट्रायंगल्स थे, लगभग छत्तीस के बाद बेनिफिट बता रही थी, भाग्य रेखा भी बढ़िया है तो भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं है। तो ये था इन गदली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मैं हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।